अच्छा ये बताओ कोई बकरे को काट रहा है और कोई बकरे को बकरे का इलाज कर रहा है एक आदमी बकरे को काट रहा है और एक आदमी बकरे का इलाज कर रहा है आपके हिसाब से इन दौनों में धर्मातमा कौन है बोलो एक मुर्गी को मार रहा है और एक मुर्गी का इलाज कर रहा है आपके हिसाब से धर्मात्मा कौन है धर्म किसके पास है एक मचली को मान रहा है और एक मचली को दाना डाल रहा है आपके हिसाब से धर्मात्मा धर्म किसके पास जादा है बोलो हाँ यही तो धर्म है जिसके पास धर्म होगा वो कभी मचल कि जान नहीं लेगा जान वहीं ले सकते हैं जिनके जीवन में धर्म अस्त हो चुका है धर्म का सूर्य अस्त हो गया है आप लोग अपने जीवन में धर्म को अस्तना होने दीजिएगा अपने जीवन में क्या अस्तना होने दीजिए धर्म का सूर्य अस्तना धर्म को बच्चाती रखिएगा आज मांस कौन खा रहा है धर्मी या अधर्मी धर्मी क्यों खाएगा आप मेरे सामने मांस परोशिए अंडा मुर्गी मचली बकरा बकरी और कहिए महराची मैं आपको सौ करोड रुपए दूंगा आप ये मांस खा लो आप सौ करोड नहीं लाखों करोड पूरी दुनिया मेरे नाम लिख दीजिए तो भी मैं उस मांस को इस पर्स नहीं करूंगा क्यों क्योंकि पैसों से ज़्यादा कीमती मेरा धर्म है धर्मों रख्षत मेरा धर्म इस संसार मैंसी कोई दौलत नहीं है कोई संपत्ती नहीं है जो मेरे धर्म को खरीद सके धर्म जब होता है तो धर्म आपको सबसे स्रेश्ठ बना देता इसलिए किसी की हत्या करने वाला धर्मात्मा कैसे होगा इसलिए अपने बच्चों को सिखाओ तुमारी अनपढ दादी तुमारी अनपढ नानी तुमसे गाई की सेवा करवाती थी पहली रोटी गाई की कुट्टे की निकलवाती थी वो अनपढ लोग थे हमारे देश में लेकन वो जीव मात्र के प्रती दया का भाव रखते थे चीटी को दाना डाला जाता था आज कुछ लोग चीटीओं पर गरम पानी फेक देते हैं कि हमारे घर में चीटीओं बहुत आती हैं हमाराज क्या करें परिसान हो गए हैं अरे तुमारे घर में चीटीओं आती हैं तो यह समझो कि तुम खुश नसीव हो कि कम से कम चीटीओं तुमारे घर का आटा खाने तवाती हैं तुम खुश नसीव हो कि तुमारे घर आती हमा मात्र की सेवा करना सिखाती इसलिए आप अपने बच्चों को सब पढ़ाओ इंजीनियर बनाओ डॉंक्टर बनाओ एड़ोकेट बनाओ पाइलट बनाओ जो बनाना मर्जी बनाओ सब बनाओ पर सब से पहले उन्हें धरमात्मा बनाओ धर्म का पाज पढ़ाओ और जो धर्म का पाज पढ़ेगा वो कभी चोरी नहीं करेगा वो कभी जारी नहीं करेगा चोरी जारी जानते हो ने पराई आरतों को देखने वाले पुरुस को जार पुरुस कहते जैसे इस्त्रियों को कहते हैं कुलिटा अपने पती को छोड़ कर और पुरुषों को देखने लग जाए दोसे कहते कुलिटा और पुरुषों में जो पुरुष अपनी पतनी को छोड़ के औरों को देखे पुरुषन को ताक जाग करे वो जार पुरुष कहलाता तो चोरी और जारी ये सब इन से बचना हो आप अपने बच्चों को यदी चोरी जारी मांस शराव इन से बचाना हैं तो स्कूल कॉलेज के भरोसे नहीं बच सकते धर्म के भरोसे बच सकते हैं इसलिए बच्चों को धर्म का पाच पढ़ाओ पढ़ाओ स्कूल कॉलेज सही है पर घर में आए तो बच्चों को धर्म सिखाओ बेटा क्या धर्म है और क्या अधर्म है धर्म और अधर्म का की पहचान करना सीखिए है ना भगवान धर्म की स्थापना करने आते हैं परित्रा नाय साधूना भगवान धर्म की स्थापना करते हैं भगवान धर्म की स्थापना करते हैं स्थापना करने के लिए कितनी बार आ चुके हैं कौन बताएगा आप बताएंगे मैया कितनी बार भगवान धर्म की स्थापना करने धर्ती पर कितनी बार आप बताओ कितनी बार अभी तक भगवान तेइस बार आ चुके हैं इस कल्यूक के आखरी में 24 वी बार आने वाले हैं कल की अवतार ले करके 23 अवतार भगवान के हो चुके हैं 24 वा होने वाला भगवान के टोटल कितने अवतार हुए कितने अभी 23 हो चुके हैं 23 अब 24 होगा कल्यूक के अंत में कौन कौन से अवतार हो गई भगवान के पहला अवतार है सनकादी सनक सनंदन सनातन सनत कुमार दूसरा अवतार है भगवान का बारा हुए 12 12 अ befतार किसं लिए धरण कि अ भगवान में चलांगUh कैक्श प्रथभी को ले गया असे प्रथभी किस थापना कि तीरह वतार भगवान में tremendous आ की है साइन्टिफिक साइन्स क्या कहती है आप जानते हैं प्रच्वी किस पर टिकी है तो दोस्तों आप लोग प्लीज पूरा वीडियो देखेगा आप लोग काथा सुन्या कीजिए दोस्तों प्लीज